विपकोल्ट होता है एंप्लीफाय करना जो कि हाई गेंग कि होते हैं जिनकी वाइड रेंज होती है और फे किसी भी रेडियो फ्रिक्वेंसी पे जिसको हम कमर्शियल ब्रोड कास्टेशन पे यूज करते हैं लेकिन यह पॉसिबल है कि जो एंप्लिफायर्स हैं वो प्रोवाइड कर सकें एक हाई गेन जो कि नेरो बैंड में हो कमपारिटीव इसकीृड फ्रिक्वेंसी जिसके इंटेमेडेश फ्रिक्वेंसी कहते हैं इची सूपरह्टोड रेसीवर्स में हैं स्टेमेंट की उडजेस्टम और फ्रिक्वेंसी को जिए ете इंटेमेडेट् फ्रिक्वेंसी क्या करता है bulkar ने हैं जो सिगनल्स होते और super heater and receivers two signals different frequency two signals को mix करता है उसके बाद हमें output मिलते हैं इसके जो output हमें receivers speakers के दूँर हमें output मिलते हैं इसमें जो components है RF amplifier जो radio frequency को amplify करता है यहां से जो RF signals जाते हैं वो जाते हैं mixers में और दूसर signals आते हैं local oscillator से यह mixer क्या करता है उन्हें mix करके multi stage amplifier पे send करता है amplifier से amplified होके यह detector यानि demodulator पे जाता है जो AGC और AFC, automatic gain control और frequency control के साथ connected होते है low pass filter से pass होने के बाद जब हम इस low pass filter में से pass करते हैं particular frequency को pass करता है जो कि connected होता है हमारा first AF के साथ यह जो हमारा AF है यह one low level audio stage है जो कि power amplifier के साथ connected होता है और speaker के स्थू हमें output मिलती है जो हमारा यह हमारे signals होते हैं जो local oscillator और RF amplifier है यह दोनों tuned circuit के साथ connected होते हैं जो करते हैं particular frequency को tuned करते हैं और उसे क्या करते हैं send करते हैं mixers में यह band pass filter की तरह भी work करते हैं जो कि pass करते हैं RF signal frequency को और दूसरी frequency को क्या करते हैं block करते हैं इनको हम RF amplifier क्या करता है बूस्ट करता है noise level से signal को noise level से जाधा boost up करता है और उसे send करता है another signal local oscillator से जाता है और mixers में जाते हैं mixers mixer में क्या करते हैं यहां से local oscillator oscillator और RF oscillator से प्रिक्वेंसी गई mixer क्या करेगा इन दोनों frequencies को mix करेगा mixer में से यह जो local oscillator के signals होते हैं यह another type of oscillations होती है और इसकी जो oscillations आती हैं यह another type فيما. इसके output को हम Multi-Stage Amplifiers में डालते है यह जो mixer की output जिसपम a feed करते है यह 2ões fix-tune होते है और provide करते है sufficiently solae activity reject नो adjacent channels reject करते है यहां से multi-stage Amplifiers में जो कि इसकी output को feed किया जाता है detectors यह चून सरक्सूर्ट होता है डिकेकार करते हैं दिक डिक भी और c और c क्या करते हैं और फुद में पासट पाasis को कोड़ता है पास करता है हाई फ्रिक्वेंसी को स्टॉप करता है यह किनेक्टेड होता है हमारा एक के साथ जो कि हमारे ओडियो फ्रिक्वेंसी वॉल्यूम को कंच्रोल करता है और यह इसके बाद इसके बाद होता है मेरे पावर एंप्लिफार से जो भी हमारा सिगनल मिक्स जो हमारा सिग करके एंप्लिफाय करके हमें जो सिंगनल आता है वह हमें स्टीकर के थू आर्टुट पे मिल जाता है यह हमारा स्यूपर हेट्राइन इसके जो अड्वांटेजीज हैं कि इसका एंप्लीफिकेशन होती है लार्ज होती है और इसके स्लेक्टिवीटी ऋती है जादा होती है इंप्रूव्ड होती है और कॉस्ट भी कम होती है यह हमारा सूपर हेट्राइन रिसीवर